राहुल गांधी ने जब से veer savarkar को लेकर चिट्ठी बम फोड़ा है, तब से कांग्रेस पार्टी परेशानियों से घिर गई है। राहुल गांधी के साथ साथ पूरी कांग्रेस पार्टी के पास अब जवाब नहीं बन रहा है। राहुल ने जिस तरीके से savarkar पर आरोप लगाए थे वो बेहद बचकाना था। आरोप निराधार थे, क्योंकि ऐसी चिट्ठियां गांधी ने भी अंग्रेजों को लिखी थी और उन्होंने भी खत के आखिर में खुद को सर्वेंट लिखा था। ये विवाद तो चल ही रहा है, लेकिन अब आरोप प्रत्यारोप का दौर बेहद गंभीर हो चला है। अब savarkar के पोते ने नेहरू पर आरोप लगाए हैं कि नेहरू ने honey-trapped में फंसकर 12 साल तक देश की खुफिया सूचनाएं अंग्रेजों तक पहुंचाई थी और उनका कहना है कि इस बात के सबूत आज भी मौजूद हैं। इसी गंभीर मुद्दे से आज आपको रूबरू कराएंगे। जय श्री राम स्पेशल रिपोर्ट देख रहे हैं आप, मैं हूं आपके साथ अभिषेक पुंडीर। कांग्रेस नेता राहुल गांधी ने भारत जोड़ो यात्रा के दौरान महाराष्ट्र में vinayak damodar das savarkar पर देश के साथ धोखा देने का आरोप लगाया था। अब savarkar के पोते ने राहुल गांधी के नाना पंडित जवाहरलाल नेहरू पर गंभीर आरोप लगाए हैं। savarkar के पोते Ranjit Savarkar ने राहुल गांधी के आरोपों का खंडन करते हुए कहा कि पंडित नेहरू का एक महिला के कहने पर देश का विभाजन करने पर सहमत हुए थे। उन्होंने कहा कि आज़ादी के बाद 12 सालों तक पंडित नेहरू ने देश की गुप्त सूचनाएं अंग्रेजों के साथ साझा की थी। Ranjit Savarkar ने इस पर राहुल गांधी से जवाब मांगा है। महाराष्ट्र के वासिम में राहुल गांधी ने savarkar पर देश से गद्दारी करने का आरोप लगाया था। उनका कहना था कि savarkar अंग्रेजों को पत्र लिखकर उनका नौकर बने रहने के लिए कहा करते थे और आजीवन पेंशन लेते रहे। इस दौरान उन्होंने savarkar का एक पत्र भी मंच से लोगों को दिखाया। Ranjit Savarkar ने 18 नवंबर को पत्रकारों से बात करते हुए कहा कि तत्कालीन Viceroy लॉर्ड Mountbatten की पत्नी एडविना और पंडित नेहरू के बीच हुए पत्राचारों को अंग्रेजों से वापस मांगा जाए और उन्हें सार्वजनिक किया जाए। उन्होंने आगे कहा, इससे पता चलेगा कि जिसे देश चाचा नेहरू कहता है उसने देश के साथ कैसे धोखा किया। स्वतंत्र भारत के पहले प्रधानमंत्री पंडित नेहरू पर आरोपों की झड़ी लगाते हुए Ranjit Savarkar ने कहा कि पंडित नेहरू 9 मई से 12 मई 1947 के बीच अकेले हिमाचल प्रदेश की राजधानी शिमला गए थे। वे वहां चार दिनों तक रहे। रंजीत ने आगे कहा, उस दौरान एडविना के ब्रिटिश सरकार को लिखे पत्रों में कहा गया था कि मैंने Pandit Nehru को अपना अतिथि के रूप में आमंत्रित किया है। व्यक्तिगत संबंधों को लेकर एडविना के पत्र में उल्लेखित बातों का जिक्र करते हुए Ranjit Savarkar ने कहा, Pandit Nehru बहुत व्यस्त हैं, इसलिए वे नर्वस ब्रेकडाउन के करीब पहुंच रहे हैं। उन्होंने मेरे साथ चार दिन बिताए, हम दोनों बहुत अच्छे दोस्त बन गए और ये दोस्ती लंबे समय तक चलेगी। Ranjit Savarkar ने यह कहा कि एडविना ने अपने पत्र में लिखा था कि Pandit Nehru मेरे काबू में आ गए हैं। रंजीत यहीं नहीं रुके, उन्होंने कहा कि Pandit Nehru ने देश की सुरक्षा को दरकिनार कर लॉर्ड Mountbatten को Viceroy नियुक्त किया था। उन्होंने आगे कहा, बलवंत सिंह ने कहा था कि Mountbatten Viceroy होने के कारण पाकिस्तान में सेना नहीं भेज सकते थे। बीस हजार लड़कियों का अपहरण कर पाकिस्तान ले जाया गया। नरसंहार को देखकर भारतीय नेताओं को समझ नहीं आ रहा था कि क्या किया जाए, इसलिए मैंने पूर्ण नियंत्रण ले लिया। Mountbatten का हवाला देते हुए रंजीत ने बताया, Viceroy ने लिखा था कि उनके भारत छोड़ने के बाद Pandit Nehru ने उन्हें बारह सालों तक हर दिन अपनी रिपोर्ट भेजी थी। Ranjit Savarkar ने कहा कि यह खुफिया एजेंसियों की बड़ी नाकामी है। Nehru को honey-trapped में फंसाया गया था और वो फंस गए थे। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी से इसकी जांच की मांग करते हुए रंजीत ने कहा कि पीएम को इस पूरे मामले की जांच करानी चाहिए। इससे पहले भी कई लोग honey-trapped में पकड़े जा चुके हैं और उन्हें सजा भी दी जा चुकी है, लेकिन Nehru की बात कौन करेगा। उन्होंने इस honey-trap पर rahul gandhi से जवाब मांगा है। अब आपको बताता हूं कि क्या वाकई Nehru एडविना के लिए पागल थे। इसके पुख्ता सबूत आज भी मौजूद हैं। भारत आने के बाद लॉर्ड Mountbatten ने जब गवर्नमेंट हाउस में पहली गार्डन पार्टी दी तो लोग ये देखकर दंग रह गए थे कि जवाहरलाल Nehru एडविना के कदमों पर जमीन में बैठकर डांस शो का आनंद उठा रहे थे। हालांकि कुर्सियों की कमी पड़ जाने की वजह से भारत के भावी प्रधानमंत्री ने ऐसा किया था, उस वक्त ऐसा कहा गया था, लेकिन लोगों की नजर से ये छिप नहीं सका कि आखिर Nehru एडविना के ही पैरों में क्यों बैठे और क्या वाकई ये कुर्सियों की कमी सिर्फ Nehru के लिए ही थी जो होने वाले प्रधानमंत्री थे। नहीं, कुर्सियां कम नहीं थी। Nehru को एडविना के कदमों में ही बैठना था। पार्टी के तुरंत बाद एडविना अपनी बेटी पामेला के साथ नेहरू के घर गई थी। दिलचस्प बात यह थी कि इस बार लॉर्ड Mountbatten उनके साथ नहीं थे। वैसे तो लॉर्ड वेवेल के जमाने से ही नेहरू गवर्नमेंट हाउस के स्विमिंग पूल में तैरने जाया करते थे, लेकिन तब कोई इस बारे में बात नहीं करता था। लेकिन जब एडविना Mountbatten भी इस स्विमिंग पूल में नेहरू के साथ तैरती हुई देखी जाने लगी तो लोगों ने इन दोनों के संबंधों के बारे में बात करनी शुरू कर दी। सलमान रुश्दी के चचा शाहिद हमीद ने 31 मार्च 1947 को अपनी डायरी में लिखा था, Mountbatten दंपत्ति के भारत पहुंचने के 10 दिनों के भीतर ही एडविना और नेहरू की नजदीकियों पर भौहें उठना शुरू हो गई। कद्दावर कांग्रेस नेता अबुल कलाम आजाद की आंखों से भी ये बात छिप नहीं सकी और उन्होंने अपनी किताब India विंस फ्रीडम में लिखा, Nehru Mountbatten से तो मुतासिर हैं ही, लेकिन उससे ज्यादा वो लेडी Mountbatten से मुतासिर हुए हैं। नेहरू की आकर्षक शख्सियत का असर न सिर्फ Mountbatten दंपति पर पड़ा, बल्कि उनकी 17 साल की बेटी पामेला हिक्स भी उनसे बहुत प्रभावित हुई थी। अपनी किताब डॉटर ऑफ एम्पायर में पामेला लिखती हैं, जब नेहरू ने पहली बार मुझसे हाथ मिलाया था, मैं तभी से उनकी आवाज़, कपड़े पहनने के तरीके, सफ़ेद शेरवानी और उनके बटन होल में लगे लाल गुलाब और उनकी गर्म जोशी की मुरीद हो गई थी। एक बार बीबीसी से बात करते हुए पामेला ने बताया था, मेरी माँ और पंडित जी एक दूसरे को बहुत प्यार करते थे। पुराना मुहावरा सोलमेट उन पर पूरी तरह से लागू होता था। मेरे पिता बहुमुखी थे, जबकि मेरी माँ अपने आप में ही रहना पसंद करती थी। वो बहुत लंबे समय तक विवाहित रहे थे और एक दूसरे के बहुत नज़दीकी साथी भी रहे थे, लेकिन इसके बावजूद मेरी माँ अकेलेपन का शिकार थी। तभी उनकी मुलाकात एक ऐसे शख्स से हुई जो संवेदनशील, आकर्षक, सुसंस्कृत और बेहद मनमोहक था। शायद यही वजह थी कि वो उनके प्यार में डूब गई। नेहरू की एक और जीवनी लिखने वाले एमजे अकबर बताते हैं कि इसके बारे में उन्हें सबसे सशक्त प्रमाण टाटा स्टील के मुख्य कार्यकारी अधिकारी रह चुके रूसी मोदी ने दिया था। अकबर अपनी किताब Nehru the making of India में लिखते हैं, उन्नीस सौ उनचास से उन्नीस सौ बावन के बीच रूसी के पिता सर होमी मोदी उत्तर प्रदेश के राज्यपाल हुआ करते थे। नेहरू नैनीताल आए हुए थे और राज्यपाल मोदी के साथ ठहरे थे। जब रात के 8 बजे तो सर मोदी ने अपने बेटे से कहा कि वो नेहरू के शयन कक्ष में जाकर उन्हें बताए कि मेज पर खाना लग चुका है और सबको आपका इंतजार है। तब रूसी मोदी ने नेहरू के शयन कक्ष का दरवाजा खोला तो उन्होंने देखा कि नेहरू ने एडविना को अपनी बाहों में भरा हुआ था। Nehru की आंखें मोदी से मिली और उन्होंने अजीब सा मुंह बनाया। मोदी ने झटपट दरवाजा बंद किया और बाहर आ गए। थोड़ी देर बाद पहले Nehru खाने की मेज पर पहुंचे और उनके पीछे पीछे एडविना भी वहां पहुंच गई। लेकिन अब सवाल उठता है कि इन अंतरंग संबंधों को एडविना के पति लॉर्ड Mountbatten ने किस तरह से लिया। Nehru और एडविना के बीच गहरे भावनात्मक संबंधों को देखते हुए Mountbatten और उनकी बेटी पामेला दोनों ने जानबूझकर एक दूसरे के साथ समय बिताने का उन्हें मौका दिया। उन्नीस सौ सैंतालीस आते आते दोनों एडविना और उनके बीच का आकर्षण उतार पर था, लेकिन वो उनका इस्तेमाल ये जानने के लिए कर रहे थे कि भारतीय नेता उनके प्रस्ताव के बारे में आखिर क्या सोच रहे हैं। उसके बाद एडविना लंदन जा चुकी थी, लेकिन इसके बाद भी Nehru और एडविना की मुलाकातों का सिलसिला जारी रहा। Nehru जब भी राष्ट्रमंडल शिखर सम्मेलन में भाग लेने लंदन जाते, एडविना के साथ कुछ दिन जरूर बिताते। उन दिनों लंदन में भारतीय उच्चायोग में काम करने वाले खुशवंत सिंह ने अपनी आत्मकथा Truth Love and Little Malice में लिखा है, Nehru के विमान ने जब हीथ्रो के रनवे को छुआ तो काफी रात हो चुकी थी। अगली सुबह जब मैं दफ्तर पहुंचा तो मेरी मेज पर कृष्ण मेनन का एक नोट रखा हुआ था कि मैं उनसे तुरंत जाकर मिलूं। मेरी मेज पर ही the daily Herald अखबार पड़ा था, जिसके पहले पन्ने पर ही Nehru और लेडी Mountbatten की तस्वीर छपी थी, जिसमें वो अपना नाइट गाउन पहने हुए Nehru के लिए अपने घर का दरवाजा खोल रही थी। उसके नीचे कैप्शन लिखा था, lady Mountbatten midnight visitor. Nehru hotel जाने से पहले एडविना से मिलने पहुंचे थे। इस तरह के तमाम सबूत मौजूद हैं जिससे पता चलता है कि Nehru एडविना करीब थे और Nehru एडविना को अपने देश और अपनी गतिविधियों से अवगत कराते थे और एडविना ये बातें अपने पति लॉर्ड Mountbatten से साझा किया करती थी। ये एक तरह का honey-trapped ही कहा जाएगा। तो कांग्रेस को और rahul gandhi को इस बात का जवाब देना ही होगा कि एक महिला के चक्कर में Nehru ने देश की खुफिया जानकारी अंग्रेजों तक क्यों पहुंचाई। आप इस बारे में क्या राय रखते हैं, हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। स्पेशल रिपोर्ट में फिलहाल के लिए इतना ही। जल्द फिर हाजिर होंगे एक नए मुद्दे के साथ। तब तक बने रहिए कैपिटल टीवी के साथ। नमस्कार।